वेलकम बैक फ्रेंड्स, ये हमारी video number 31 class tenth information technology यानी कि IT के लिए। और हम डिस्कस कर रहे थे employability skills के अंदर communication skills को। और इस यूनिट की पहली वीडियो में, प्रीवियस वीडियो में हमने डिस्कस किया था मेथड्स कौन-कौन से हैं कम्युनिकेशन के अंदर। और इस वीडियो में हम समझने वाले हैं मेनली feedback के बारे में, लेकिन उससे पहले हम थोड़ा सा यहाँ पे रिवाइज करेंगे क्लास नाइन्थ का कम्युनिकेशन साइकिल या सिंपली कम्युनिकेशन प्रोसेस हमारी क्या होती है। तो कम्युनिकेशन प्रोसेस सिंपल है। कम्युनिकेशन प्रोसेस को आप बोल सकते हैं it is a process of sending information या किसी डेटा को जब हम सेंड करते हैं सेंडर से रिसीवर को, यानी कि it is a process of sending information from one person to another या वन प्लेस टू अनदर या वन डिवाइस टू अनदर, कुछ भी आप इसमें लिख सकते हैं। इसके बाद आप इसे ऐसे भी बोल सकते हैं कम्युनिकेशन साइकिल आपका एक सेवन स्टेप प्रोसेस है इंफॉर्मेशन को सेंड करने की आपका वन पर्सन से किसी दूसरे पर्सन पे। अब कम्युनिकेशन जो होता है ये एक टू वे प्रोसेस होती है, यानी कि आपका टू वे एक्सचेंज होता है इंफॉर्मेशन का। और यहाँ पे स्पीकिंग यानी कि जब आप बोलते हैं या लिखते हैं तो ये आपके एग्जाम्पल हैं इंफॉर्मेशन को देने के, यानी कि गिविंग इंफॉर्मेशन। और जब आप पढ़ते हैं और सिंपली सुनते हैं तो ये एग्जाम्पल हैं रिसीविंग इंफॉर्मेशन के, यानी कि जब भी आप बोलेंगे, जैसे कि आपका स्पीच है, डिक्टेशन है, ये सभी अगर आप लिखते हैं तो ये सभी इंफॉर्मेशन के देने के तरीके हैं, एग्जाम्पल हैं गिविंग इंफॉर्मेशन के। और जब आप रीड करते हैं, किसी चीज़ को सुनते हैं, लिसन करते हैं, तो ये इंफॉर्मेशन को रिसीव करने के एग्जाम्पल हैं। अब हम बात करते हैं एलिमेंट्स ऑफ कम्युनिकेशन के, यानी कि कम्युनिकेशन जो साइकिल है या कम्युनिकेशन प्रोसेस है, इसमें मेन मेन कौन से आपके एलिमेंट्स होते हैं। तो सबसे पहले तो आपको यहाँ पे एक मैसेज चाहिए होगा, यानी कि वो आइडिया जो एक्चुअल इन्फॉर्मेशन है जिसको आपने शेयर करना है। इसके बाद सबसे पहले आपका आता है सेंडर, यानी कि ऐसा पर्सन जो कम्युनिकेशन प्रोसेस को स्टार्ट करता है और जो आपके मैसेज को सेंड करने वाला है। अब सेंडर है तो यहाँ पे आपका रिसीवर भी होगा, यानी कि कोई ना कोई यहाँ पे इस मैसेज को रिसीव करेगा। और बीच में आपका मीडियम आता है, यानी कि जिस भी मीडियम से आपका डेटा जो है वो ट्रैवल होगा, इसको हम सिंपली चैनल भी बोल सकते हैं या सिंपली इसको पाथ भी बोला जाता है। एंड इसके पहले आपका इंकोडिंग होती है एंड फाइनली डिकोडिंग भी होती है। तो मैसेज है, मैसेज सेंडर ने आपका सेंड किया तो इंकोडिंग होगी। इंकोडिंग यानी कि आपके मैसेज को कन्वर्ट करना किसी पर्टिकुलर लैंग्वेज के अंदर, वहाँ पे सिंबल्स का यूज़ कर सकते हैं, इमेज का यूज़ कर सकते हैं, ताकि जो रिसीवर है उसको मैसेज को समझने में आसानी हो। तो इसी प्रोसेस को हम इंकोडिंग कहते हैं। एंड इसी तरीके से जब ये मीडियम के थ्रू या चैनल या पाथ के थ्रू आपका मैसेज सेंडर रिसीवर के पास जाएगा, देन इसी मैसेज को हम डिकोड भी करते हैं, जिसको हम डिकोडिंग बोलते हैं। तो मेन यहाँ पे जो स्टेप हैं आपके टोटल हमने यहाँ पे देखे थे कि आपका सिक्स स्टेप तो ये है। एंड इसके बाद आपका यहाँ पे feedback आता है, यानी कि जब आपका इंफॉर्मेशन सेंडर से रिसीवर के पास जाएगा, देन रिसीवर उसके रिस्पॉन्स में एक feedback देता है। तो feedback आपका, अब इसको अभी हम, हम डिटेल में डिस्कस करने वाले हैं। feedback सिंपली आपका रिसीवर का रिस्पॉन्स होता है मैसेज का।
और इसके अलावा आपने देखा होगा नॉइज़ भी यहाँ पे काफ़ी होती है। जब भी आप एक मैसेज को सेंड करते हैं तो कई बार हमको नॉइज़ भी वहाँ पे देखने को मिलती है। नॉइज़ यानी कि जो कि बैरियर का काम करता है कई बार आपका कम्युनिकेशन प्रोसेस के अंदर। तो यहाँ पे सेवन जो मेन स्टेप है वो है आपका message sender, encoding, medium, decoding and receiver and finally feedback. और साथ में आप एट्थ एलिमेंट यहाँ पे जोड़ सकते हैं जो कि है आपका नॉइज़, जो कि एक बैरियर की तरह काम करेगा। तो इनकी जो डेफिनेशंस हैं या इनके बारे में थोड़ा सा मैंने यहाँ पे लिखा हुआ है, जैसे मैसेज क्या होता है, जो आपका एक्चुअल इन्फॉर्मेशन या आइडिया है जिसको कि हमने सेंड करना है, और सेंडर क्या होगा जो कि आपका इन्फॉर्मेशन को सेंड करेगा और ये ही आपका कम्युनिकेशन प्रोसेस को स्टार्ट भी करता है। देन इंकोडिंग आपकी होती है process of changing message into symbols, picture या कोई और आप यहाँ पे मीन्स का भी यूज़ कर सकते हैं। ऐसी मीडियम आपका होता है चैनल या पाथ जिसके थ्रू आपका मैसेज जो है वो पास ऑन होगा। डिकोडिंग ये होती है process of translating message, sender का जो मैसेज है उसको एक इफेक्टिव लैंग्वेज में या समझने के लिए जब हम उसको कन्वर्ट करते हैं तो इसी प्रोसेस को हम डिकोडिंग कहते हैं। रिसीवर जो पर्सन आपका मैसेज रिसीव करेगा। एंड फाइनली feedback होता है रिसीवर्स का रिस्पॉन्स मैसेज के लिए, और ये आपका लास्ट स्टेप होता है और यही स्टेप कम्युनिकेशन प्रोसेस को या कम्युनिकेशन साइकिल को कंप्लीट भी करता है। तो नेक्स्ट है हमारा मीनिंग ऑफ feedback. तो feedback जो है ये मेन टॉपिक है टेंथ के लिए, बाकी टॉपिक तो हमने क्लास नाइन्थ में भी पढ़े थे। तो feedback जो होता है ये रिसीवर का रिस्पॉन्स होता है और ये इनेबल करता है इवेल्युएट करने के लिए, यानी कि कितना इफेक्टिव हमारा मैसेज है। यानी कि feedback के बेसिस पे ही जो आपका सेंडर है वो यहाँ पे इवेल्युएट कर सकता है मैसेज की इफेक्टिवनेस को, और ये रिस्पॉन्स भी होता है आपका रिसीवर का मैसेज को, यानी कि रिसीवर का रिस्पॉन्स होगा किसी भी मैसेज को। तो ये आपका feedback है। अब इसकी इंपॉर्टेंस क्या है, कई बार एग्जाम में पूछा जाता है कि इंपॉर्टेंट क्यों है feedback. तो सबसे पहले तो एक फाइनल स्टेप होता है कम्युनिकेशन प्रोसेस का, और ये ही आपका कम्युनिकेशन प्रोसेस या साइकिल को कंप्लीट करता है। देन यहाँ पे यह हेल्प करता है इवेल्युएट करने में, जो भी मैसेज सेंडर ने सेंड किया है उसको इवेल्युएट हम कैसे करेंगे, जो कि आपका जो एंड यूज़र है या सिंपली आपका रिसीवर हो, आपका ऑडियंस हो, वो जो भी feedback आपको देते हैं उसी की वजह से हम इफेक्टिवनेस यहाँ पे चेक कर सकते हैं किसी की मैसेज, किसी भी मैसेज की। और अगर feedback नहीं होगा तो यहाँ पे चांस होते हैं कि हमारा मिस कम्युनिकेशन यहाँ पे हो या कम्युनिकेशन गैप यहाँ पे नज़र आए एक कम्युनिकेशन प्रोसेस के अंदर। और इफेक्टिव कम्युनिकेशन के अंदर आपको जो feedback है यानी कि इफेक्टिव feedback जो है उसके अंदर ये कुछ क्वालिटीज़ या प्रॉपर्टीज़ यहाँ पे होनी चाहिए, जैसे कि आपका जो feedback है वो क्लियर होना चाहिए, वो इंफॉर्मेटिव होना चाहिए, उसमें राइट एटीट्यूड शो होना चाहिए, वेल टाइम्ड होना चाहिए, स्पेसिफिक होना चाहिए और काउंटेबल होना चाहिए। यानी कि feedback के अंदर कई बार आप क्वांटिटी भी यहाँ पे चेक कर सकते हैं। जैसे क्लास के अंदर आपका टेस्ट होता है तो टीचर आपको feedback देता है, तो वहाँ पे आपको जो feedback है वो काउंटेबल फॉर्म में होता है, यानी कि आपके ग्रेड क्या है, मार्क्स कितने हैं, परसेंटेज कितने हैं, तो हम बोल सकते हैं कि आपका काउंटेबल भी है।
इसके अलावा टाइप्स ऑफ feedback, तो पहला हमारा टाइप है डिस्क्रिप्टिव feedback, यानी कि डिस्क्रिप्टिव feedback क्या होता है, जब आप feedback देते हैं, इंफॉर्मेशन को आप वापस सेंड करते हैं किस फॉर्म में, रिटर्न के फॉर्म, रिटर्न फॉर्म में, जिसमें कि आपका कमेंट्स यहाँ पे हो सकते हैं या वर्बल कन्वर्सेशन हो सकता है। इसके एग्जाम्पल क्या है, टीचर स्टूडेंट इंटरेक्शंस हैं या पेरेंट चाइल्ड आपका इंटरेक्शन है। तो ये हमारा होता है डिस्क्रिप्टिव feedback. इसके बाद आपके आ जाते हैं specific and non specific feedback. तो स्पेसिफिक feedback क्या होता है, जब आप स्पेसिफिक यहाँ पे feedback देते हैं जिसमें कि आपका जनरल यहाँ पे जो ओवरव्यू है उसके बारे में आपने बात करनी है। एंड जो आपका नॉन स्पेसिफिक होता है उसमें आप बात करते हैं इंटायर थिंग की, जिसमें कि पूरा का पूरा आपका आ जाता है, यानी कि जनरल ओवरव्यू भी होगा और साथ में आप बात करेंगे पूरी चीज़ की भी। तो ये आपका होता है नॉन स्पेसिफिक, और स्पेसिफिक में आपका यहाँ पे आता है जनरल ओवरव्यू। तो आई होप आपको feedback यहाँ पे समझ में आया होगा और साथ ही में जो कम्युनिकेशन साइकिल है या कम्युनिकेशन प्रोसेस है ये भी आपको यहाँ पे समझ में आई होगी। तो इस वीडियो के जो नोट्स हैं वो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेंगे और पूरी जो playlist है वो भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगी। तो इसी के साथ हमारी ये वीडियो भी खत्म होती है, वीडियो नंबर 31। तो मैं मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में, वीडियो नंबर 32।